चलो आज मैं फिर से एक नया केक लेकर के आ गया हूँ जो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनने वाला है। ये जो केक है वो टू के का बटर स्कॉच फ्लेवर में केक बनाने वाला हूँ। तो चलिए आप हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहे, बिल्कुल भी मिस नहीं कीजिएगा। आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ कि ये वाला डिज़ाइन आप लोग किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा जो ऑर्डर है वो टू के का बटर स्कॉच फ्लेवर में ऑर्डर आया था और ये जो ऑर्डर है वो अर्जेंट में आया था, इसलिए यहाँ पे मैं आपको लेयर लेयर वगैरह लगा करके इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि हर एक केक पे मैं लेयर वगैरह का भी टोटल मैं एक्सप्लेन करके बता देता हूँ कि किस तरीके से लेयर वगैरह कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो फ्लेवर में केक बनाना है तो आप अपने हिसाब से लेयर वगैरह कंप्लीट कर लीजिएगा। यहाँ पे मेरा जो केक बना रहा हूँ वो दो के का बटर स्कॉच फ्लेवर में केक बना रहा हूँ। तो चलिए फटाफट से इसका आइसिंग वगैरह भी कंप्लीट करता हूँ, वो भी फिनिशिंग से, क्योंकि हमको डिज़ाइन जो है इसमें अपने हिसाब से बनाना था, क्योंकि कस्टमर ने किसी तरीके का डिज़ाइन वगैरह सेलेक्ट बिल्कुल भी नहीं किया था। अर्जेंट में ऑर्डर आया था टू के का बटर स्कॉच फ्लेवर में, तो हमारे को भी नहीं समझ में आ रहा था कि इसमें हम कौन सा डिज़ाइन वगैरह बनाऊँ। तो हमको जैसा डिज़ाइन समझ में आया कि नहीं इस तरीके से थोड़ा सा जल्दी बना करके थोड़ा सा अच्छा भी मैं दे सकता हूँ, तो मैं अपने हिसाब से यहाँ पे बना रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जो आइसिंग कर रहा था मेरा आइसिंग लगभग कंप्लीट हो गया, बस एक फिनिशिंग देना बचा है। तो फटाफट से इसका फिनिशिंग में भी दे देता हूँ, क्योंकि जब आप केक बनाते हैं तो आप लोगों को पता है कि केक बनाने में कितना ज़्यादा मेहनत लगता है। तो आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत और भी कीजिए, जितना आप लोग करते हैं उससे ज़्यादा थोड़ा सा मेहनत कीजिए, ताकि आपका केक वगैरह भी जो है परफेक्ट बने। यहाँ पे मैं भी वही कोशिश करता हूँ कि मेरे पास जितना भी कस्टमर आता है, मैं सोचता हूँ मेरा कस्टमर को कैसे मैं सेटिस्फाइड कर सकूँ, कैसे कस्टमर को खुश कर, कर सकूँ। तो यही कोशिश में मैं रहता हूँ कि हम जितना भी केक अगर बना रहा हूँ, जो भी कस्टमर हमारे को ऑर्डर दे रहा है, मैं बढ़िया से बढ़िया डिज़ाइन बना करके देने का कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर भी मैं वही करूँगा, क्योंकि कस्टमर ने आया था, अर्जेंट में आया था, बोला हमको टू के जी का बटर स्कॉच का केक चाहिए, काउंटर मॉडल में आप बना करके हमको जिस तरीके से होता है आप हमको जल्दी बना करके दीजिए, हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं, हमको ऑफिस पे केक कट करना है। तो यहाँ पे हमको जिस तरीके का डिज़ाइन हमको जो समझ में आया मैं उसी हिसाब से यहाँ पे केक बना करके दे रहा हूँ। तो सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे मेरा केक का फिनिशिंग कंप्लीट होने के बाद मैं फटाफट से बेस भी फिनिशिंग कर लेता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ऑफिस के लिए केक था तो ऐसी ओपन बेस हमको देना अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए थोड़ा सा टाइम नहीं था भी मेरे पास, तब पर भी मैं फटाफट से बेस फिनिशिंग कर लिया हूँ। इससे क्या थोड़ा सा लुक आ जाता है, अगर मैं कुछ डिज़ाइन करूँ या ना करूँ, कुछ सिंपल फ्लावर्स वगैरह भी बना करके अगर मैं दे देता हूँ, बेस वगैरह फिनिशिंग रहता है, थोड़ा सा केक देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मेरा बेस वगैरह भी फिनिशिंग हो गया। उसके बाद ये हमारे पास रेड जेली का कोन था, तो यहाँ पे रेड जेली का इस तरीके से ड्रॉप मैं डॉट डॉट्स पूरा केक में सर्किल से यहाँ पे लगा दिया हूँ। उसको उसके बाद इसको एक छोटा टूथपिक की सहायता से पूरा इसका एक देख सकते हैं इस तरीके से एक आगे की ओर खींचेंगे तो थोड़ा सा जेली का आगे का थोड़ा सा डिजाइन कुछ इस प्रकार कर, इस प्रकार से बन करके आता है, जो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद हमारे पास चॉकलेट ट्रफल भी मैं गरम कर दिया था। मैं बच्चे को बोला था कि थोड़ा सा फटाफट से चॉकलेट ट्रफल गरम करो, उसको हमको इस तरीके से ड्रॉपिंग करना था पूरा केक में। तो जहाँ जहाँ पे मैं रेड जेली का ड्रॉप किया था, बस वही उसी के ऊपर से मैं यहाँ पे चॉकलेट ट्रफल का भी ड्रॉप्स थोड़ा कर दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ड्रॉप भी कंप्लीट हो गया है और थोड़ा सा लगभग अच्छा लग रहा है, लेकिन अब इसमें समझ में नहीं आ रहा था कि और क्या डिज़ाइन करूँ। तो हम, हमारे पास न्यूट्रल जेल भी बना था ऑरेंज कलर का, तो इस तरीके से पाइपिंग बैग में भी भरा हुआ था। तो हम यहाँ देख सकते हैं सेम टू सेम ड्रॉपिंग किया हूँ। और उसके बाद इस तरीके से छोटा आइसिंग पट्टी की सहायता से इस तरीके से पूरा अपने और प्रेस करके खींच लेना है। तो देख सकते हैं कि इस तरीके से डिजाइन बन करके रेडी हो गया। तो मेरा केक भी थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। फिर हमको लगा कि नहीं चलिए इसमें फ्लावर्स मैं बना करके लगा देता हूँ। तो मैं फ्लावर्स बनाने लगा, लेकिन हमको समझ में नहीं आ रहा था कि कौन सा कलर कॉम्बिनेशन में मैं यूज करूँ। तो यहाँ पे हमको हमको लगा नहीं चलिए ब्लू कलर का फ्लावर्स बनाना चाहिए। तो यहाँ पे मैं ब्लू कलर का ही फ्लावर्स बना लेता हूँ। और ये जो मैं फ्लावर्स के लिए जो नोजल मैं यूज कर रहा हूँ वो आर इलेवन नोजल से मैं फ्लावर बनाता हूँ। आप लोग भी आर इलेवन नोजल से ही फ्लावर्स बनाएं। ये जो नोजल्स है इससे क्या है, आपका छोटा बड़ा हर साइज का फ्लावर्स सबसे परफेक्ट और सबसे सही तरीके से बन जाता है। और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल newcakewala को आप लोग सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट आप लोग लास्ट में ज़रूर कर देना कि आपको ये वाला जो मैं डेकोरेशन बताया हूँ वो आपको कैसा लगा। साथ में आप हमको फेसबुक पेज भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा Facebook page ID Kunal cake master के नाम से है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना पेज का आईडी का भी लिंक इसमें ऐड कर दूंगा, आप हमको वहाँ भी फॉलो कर लीजिए। वहाँ पर भी मैं डेली का डेली बढ़िया बढ़िया वीडियो अपलोड करता रहता हूँ और हर एक वीडियो को मैं आप लोगों को कोशिश करता हूँ कि जितना अच्छा हो सके मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके मैं पूरा आपको डिटेल में बताने का कोशिश करता हूँ। तो देख सकते हैं मैं जो फ्लावर्स बनाया था वो इस तरीके से पूरा केक पे लगा दिया हूँ। ऊपर मैं तीन फ्लावर्स लगाया और साइड से नीचे जो बेस पे है वहाँ पर भी मैं दो फ्लावर्स लगा दिया हूँ, क्योंकि ऊपर फ्लावर्स लगाने का ज़्यादा स्पेस नहीं था, क्योंकि पूरा अगर फ्लावर्स लगा था वो मेरा ऑरेंज कलर का जो डेकोरेशन जो डिजाइन किया था वो पूरा कवर हो जा रहा था, इसलिए वहाँ पे मैं तीन फ्लावर लगाया और दो फ्लावर नीचे लगा दिया हूँ। तो ये मेरा डिजाइन बन करके रेडी है। कैसा है आप लोग जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।